गुड़गांव। गुड़गांव, Gurugram, ये वो जगह है जो कि खुद ही विश्व के मानचित्र पर एक अलग जगह खुद ही बनाई हुई है। सबसे पहले मैं आपको मिलवा देती हूँ, जो महिला आपको मेरे साथ दिखाई दे रही हैं, ये और कोई नहीं, ये वही है जिस शो के चर्चे फिलहाल इस तरफ इस समय हर तरफ हो रहे हैं। जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ Big Boss OTT season 3 की। जी हाँ, Big Boss OTT season 3 जो कि फिलहाल सबसे ज़्यादा चर्चा में है। ये वही शो है जहां पर Gurugram का एक लड़का पिछली सीज़न में, सीज़न 2 में जो है वो जीत कर आया था और वोट इतनी कि समेटे नहीं समेट रही थी, ऐसा जो जियो सिनेमा वाले हैं वो कह रहे थे। लेकिन एक बार फिर से Gurugram से ही और उसी का एलविश यादव का ही दोस्त लवकेश कटारिया जो है वो Big Boss OTT 3 में जो है वो पहुंच चुका है। फिलहाल का प्रदर्शन काफ़ी अच्छा चल रहा है। उनके पिताजी, उनकी जो भतीजी और उनकी माताजी हमारे साथ फिलहाल है। अंकल, एक लवकेश कटारिया बड़ा नाम, पहले Gurugram और यूट्यूब के जरिए कई लोग जानते थे, लेकिन आज सभी जानते हैं, हर तरफ लवकेश की चर्चा जो है वो हो रही है। पहले लोग उसे कटारिया के नाम से जानते थे, आज लवकेश के नाम से।
यस, बिल्कुल राइट कह रहे हैं आप, सही कह रहे हैं आप। और बहुत अच्छा बच्चा है Love Kataria, जिसको लवकेश भी कहते हैं, नाम उसका नाम लवकेश है। और जैसे वो यूट्यूब पे जो काम करता है वो लव के नाम से करता है, Love Kataria के नाम से। तो उस बिग बॉस में भी उसको लव और लवकेश दोनों नाम से जानते हैं और बहुत अच्छा लग रहा है, वो बिग बॉस में गया है। और ये तो हमारे लिए एक सपने से बड़ा नहीं है, मतलब सपने से बढ़ के है ये, क्योंकि हमने कभी ये सपना नहीं देखा था कि एक नॉर्मल परिवार का बच्चा वहाँ तक पहुँचेगा। लेकिन thanks to God, भगवान का धन्यवाद है, भगवान को धन्यवाद देना चाहता हूँ। और ये इसमें सारा क्रेडिट बच्चे का अपना है, उसने जो मेहनत किया, मेहनत करके यहाँ तक पहुँचा है और उसी का सारा क्रेडिट जाता है मेरी तरफ से।
अच्छा, एक पिता से बच्चा थोड़ा सा दूर होता है, है ना, और माता से थोड़ा सा पास होता है। बचपन से जैसा आपने बताया कि सिविल इंजीनियर उसने किया, फिर उसके बाद वो यूट्यूब की लाइन में गया, तो एक पिता के तौर पे गुस्सा आया था, इरिटेशन हुई थी कि क्या कर रहा है?
नहीं, बिल्कुल आपने सही कहा कि जो बच्चा होता है, ख़ासतौर से लड़का, लड़का होता है वो मदर से अटैच ज़्यादा होता है, क्योंकि मेरे पास दो लड़के हैं तो डेफिनेटली वो दोनों अपनी मदर से अटैच है और लव भी मदर से अटैच है। जैसे उसने यूट्यूब पे जब काम शुरू किया तो उसने मेरे को नहीं बताया बिल्कुल भी, उस, और मुझे तो काफ़ी समय बाद पता लगा था कि उसने यूट्यूब पे काम शुरू किया है। पहले उसने अपने मदर को ही बताया कि भाई मैंने ए, ए, कुछ यूट्यूब पे काम करना शुरू किया है, और मदर को ये भी कहा कि पापा को अभी नहीं बताना है, क्योंकि पापा को बताएंगे तो शायद पापा धमका सकते हैं या कुछ बीच में रुकावट डाल सकते हैं। तो उन्होंने कहा जब मेरी कुछ वीडियोस मतलब फेमस हो जाएंगी तो ऑटोमेटिक पापा को पता लग जाएगा। तो बिल्कुल वैसा ही हुआ। तो उन्होंने जब मम्मी को बताया तो काम किया। मुझे कुछ समय बाद में पता लगा कि जब उसकी कुछ वीडियोस मेरे को दिखाई गई तो गुस्सा तो नहीं आया, क्योंकि पढ़े लिखे फैमिली है, हम हम जानते हैं कि आजकल समय बदल चुका है। आज केवल नौकरी ही सब कुछ नहीं है, आज समय बदल रहा है। तो बच्चे को अगर हम कहीं पे जो उसका जहाँ पे इंटरेस्ट है वो करने का मौका देते हैं और बच्चा उसमें अच्छा कर सकता है। तो ये सोचते हुए ऑलरेडी मैं टीचिंग प्रोफेशन में था, तो मुझे लगा कि बच्चे को मौका देना चाहिए। तो मैंने उसको कहा कि ओके आप जारी रखिए, और मैंने कहा चलो ठीक है, जैसा कर रहा है बच्चा देखते हैं। और पढ़ाई तो कर ही रहा है अपना, वो बीटेक तो कर ही रहा था, बीटेक सिविल कर रहा था वो, और सिविल करते करते उसने ये काम शुरू किया था।
अच्छा, आज क्या आशीर्वाद देना चाहेंगे, क्योंकि सभी जानते हैं हर माता पिता अपने बच्चे के लिए अच्छा चाहते हैं, लेकिन आशीर्वाद के साथ साथ जो दर्शक उसे देख रहे हैं भारी संख्या में उसे जो है वोट करे, उसे जिताकर वापस जो ट्रॉफी है वो गुरुग्राम आए, उसके लिए क्या?
ट्रॉफी के लिए तो हम चाहेंगे ही ट्रॉफी गुड़गांव में आए डेफिनेटली। और जनता से भी अपील करना चाहता हूँ, जहाँ भी लवकेश को सपोर्ट की आवश्यकता पड़े वो दिल से सपोर्ट करे, क्योंकि ये जो ट्रॉफी है ये केवल लव की ट्रॉफी नहीं है, ये पूरे गुड़गांव की ट्रॉफी है, पूरी जनता की ट्रॉफी रहेगी। और हम तो ये कहते हैं कि मेरा आशीर्वाद भी रहेगा कि वो ट्रॉफी जीत के आए जी। Thank you ji.
बिल्कुल, ट्रॉफी जीत के आए गुड़गांव का रहने वाला, केवल गुड़गांव गांव ही नहीं बल्कि गुड़गांव शहर, पूरा गुरुग्राम जो है वो यही चाहता है, पूरा जिला गुरुग्राम यही चाहता है कि जो लवकेश कटारिया है वो ट्रॉफी लेकर गुरुग्राम ही आए। आंटी, आप मम्मी हैं उनकी, आपने उसको तब भी देखा होगा जब वो वीडियो प्रैंक वीडियो से उसने स्टार्ट किया था, तो उस समय आपको जब बताया तो उस समय पता था कि ऐसा कुछ होगा?
नहीं, बिल्कुल भी ऐसा नहीं सोचा था कि भी ऐसा भी कुछ हो जाएगा। पर मतलब मेहनत तो बहुत करी उस बच्चे ने, शुरू से मतलब बहुत मेहनत करी है। पर कई बार शुरुआत में जो वीडियो देखी हमने, कई बार तो गुस्सा भी आता था भी ऐसी वीडियो तू क्या बना, क्यों बनाता, क्या ज़रूरत है तेरे को। पर जैसे उसको लगता था कि भी कुछ करूँ, अलग सा कुछ करूँगा तो अलग ही कुछ रिजल्ट मिलेगा। पर ये कभी नहीं सोचा था कि भी उस लेवल तक वो पहुँच जाएगा, बिल्कुल भी नहीं।
अच्छा, अभी फ़िलहाल जो है स्थिति ऐसी है बॉस के घर की कि खाना वहाँ नहीं मिल रहा है। एक माँ, क्योंकि मैं भी चाहती हूँ, मेरी मम्मी जब मैं खाना नहीं खाती तो मेरी मम्मी खाना नहीं खाती है तब तक घर नहीं जाती हूँ, तो उस समय आपको कैसी ये देखिए, मतलब ये सोच कर ही कि बेटा वहाँ पर खाना जो है वो नहीं खा पा रहा है, ये सोच कर ही जो उनकी मम्मी है उनकी आंखों से जो है वो आंसू आ गए। आंटी हिम्मत करिए, और बेटे, बेटे की परीक्षा चल रही है, उस परीक्षा के लिए हिम्मत बांधनी है, रोकर इन आंसुओं को जो है वो जीत के आंसू में तब्दील करना है। आंटी, लव को मैंने सुना है कि राइस बहुत पसंद है, है ना, तो उस पर क्या कहेंगे?
वो और कुछ खाता ही नहीं, राइस, दाल राइस उसको यही पसंद है, तीनों टाइम।
अच्छा, दाल चावल पसंद है।
जी जी बिल्कुल।
अच्छा, अब आखिर में ऑडियंस को क्या कहना चाहोगे? आपका बेटा गुरुग्राम का बेटा और हरियाणा का बेटा, क्या कहना चाहोगे?
ऑडियंस से यही अपील है मेरी कि मतलब जैसे उन्होंने उसका उनकी, उनके साथ की वजह से ही वो वहाँ पहुँचा है और आगे भी उसको मतलब उसका साथ देते रहे और जो मतलब वो करे उसको पूरा आशीर्वाद दे और अच्छा ही करेगा, ये तो मेरे को पता है। पर ऑडियंस की वजह से वो वहाँ पहुँचा है, ऑडियंस की वजह से ही वो ट्रॉफी जीत के आएगा। बस मतलब यही अपील है मेरी भी उसका साथ दें, जहाँ भी उसको ज़रूरत पड़ती है उसका साथ देते रहें और वो बिल्कुल अच्छा करेगा। ये मेरा मतलब मैंने एक माँ हूँ, मेरे को पता है मेरा बच्चा कैसा है, उसका नेचर बहुत अच्छा है, बहुत ही अच्छा है। देखो सभी को अपने बच्चे अच्छे लगते हैं ना, ऐसी बात नहीं है, सभी बहुत अच्छा कर रहे हैं। पर मैं यही कहना चाहूँगी भी सभी उसका जब भी हमें ज़रूरत पड़े, उसको ज़रूरत पड़े, उसका साथ दें।
कहती हैं फिलहाल उनकी भाभी जो हैं वो हमारे साथ यहाँ पर मौजूद हैं। आ, क्या कहोगे आप, लवकेश आज अंदर है घर के, है ना? पूरा बिग बॉस क्योंकि युवा पीढ़ी का शो है, बारीकी से नज़र है और ये भी पता है कि किसकी बात का क्या मतलब है, है ना? तो फिलहाल लवकेश कैसा कर रहा है आपके नज़रिए से?
मेन मुझे ऐसा लगता है लवकेश कर बहुत अच्छा रहा है और जो उसका मेन एक मकसद है कि सबको वो हंसा रहा है वहाँ। कोई भी ऐसा बंदा नहीं है घर में जो उसकी वजह से हंस ना रहा हो, तो ये सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। देखो गेम खेलने गया अपने हिसाब से खेलेगा, लेकिन खुशी किस बात की है कि वो अपने साथ साथ औरों को भी खुशी दे रहा है, तो सबसे ज़्यादा मेरे लिए यही इम्पॉर्टेंट है। वही देखो किसी भी घर में कोई भी चला जाए, जिस जो जो कंटेस्टेंट अभी वहाँ हैं पंद्रह सोलह जने, सबके घरों में वही एक ही प्रेयर है कि हमारा बच्चा जीत के आएगा। तो सेम चीज़ हम भी करते हैं कि हमारा बच्चा जीत के आएगा, इतना चाहिए। हाँ जी।
बिल्कुल, यहाँ पर जो लवकेश कटारिया है उनकी भाभी ने भी ये बात कह दी है कि बिल्कुल हमारा बच्चा जो है वो जीत के आएगा। Gurugram हो या फिर हरियाणा, हर तरफ जो है वो लवकेश कटारिया को जो डंका है वो हर तरफ बजता हुआ नजर आ रहा है। हालांकि अब वो तो आने वाला समय ही बता पाएगा, जब 45 दिन के बाद जो है वो बिग बॉस का जो विनर है वो कौन बनेगा ये साफ हो पाएगा। लेकिन हम भी आपसे यही कहेंगे कि अगर आप भी Big Boss OTT 3 को फॉलो कर रहे हैं और आपको लवकेश कटारिया का खेल पसंद आ रहा है तो आप भी उसे वोट और सपोर्ट जरूर करें। कैमरामैन ललित कुमार के साथ मैं शिवानी लोहिया, Khabar fast, Gurugram.